Hello viewers, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे प्रिटी सा नेक पीस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ले लीजिए इस तरीके की जो बकरम आती है वो लेनी है हमको। ये फेविकॉल लेना है, इस तरीके के छोटे वाले मोती आते हैं वो लेना है। इस तरीके की ये जो चेन मिलती है ना नग वाली वो ले लेंगे हम। इस तरीके का ये मोटा वाला थ्रेड लेंगे और इस तरीके के जो नग कुंदन आते हैं ना वो ले लेंगे हम। ओके, सबसे पहले ये जो हमारी बकरम है ना, हमें इसे गोल्ड कलर की पॉलिश करके पेंट करके ले लेना है। ओके, अगर आपके पास ये ना हो तो कोई भी आप सिंपल जो गोल्डन कलर का हो या सिल्वर कलर का हो वो पेपर ले लेना है। अब हमको ये इस तरीके के जो सर्कल मिलते हैं ना मार्केट में वो लेने हैं। इसमें से बहुत सारे सर्कल हैं, आप अपने अकॉर्डिंग गोपाल जी का चूज़ करिएगा। मैं गोपाल जी के लिए ज़ीरो वाला दिख रहा है ना ये बकरम यूज़ करूँगी और इसे मैं इस तरीके से रख के जो दो इसमें ब्लैक लाइन है बिल्कुल हाफ सर्कल बना लेंगे। मैं आपको बता दूं मैं दो और तीन नंबर के गोपाल जी के लिए बना रही हूँ। अगर आपके गोपाल जी का यही साइज़ है तो आप सिंपल ये प्रोसेस फॉलो कर लीजिए। ये हमने सर्कल बना लिया है, अब हम इसको काट देंगे। ओके, मैं सिंपल इसे लूँगी और इसे अच्छे से काट के हटा देंगे। आप भी पहले काट लीजिए, बाद में अगर आप इसे हटाएंगे तो बहुत दिक्कत जाती है। ये हमने इसको काट के अलग कर दिया है। अब आपको सिंपल क्या करना है, इसमें अब हम क्या करेंगे, मैं इसे आधा भी कर लूँगी क्योंकि इतना सारा हमारे काम का नहीं है तो वो ख़राब भी हो जाता है। अब हम क्या करेंगे, सिंपल इसमें फेविकॉल लगा लेंगे। मैं बता दूं आपको, ये जो फैब्रिक वाला फेविकॉल आता है मैंने वो यूज़ किया है, मार्केट में ये दस रुपये का आसानी से मिल जाता है। और ये जो मैंने बकरम के ऊपर पेंट किया है ना, ये फेविकॉल के जो मेटल मेटलिक कलर आते हैं ना ये वो है, तो आप मार्केट से जाके आसानी से मिल जाते हैं, वो ख़रीद सकते हैं। अब ये इस तरीके के जो मोती है ना, मैं इसमें वो अटैच करूँगी। सिंपल इस तरीके से ऐसे रखेंगे हम इसे। जो सबसे छोटे वाले मोती आते हैं ना, मैंने इसमें वो यूज़ किए। आपके गोपाल जी का साइज़ छोटा है तो आप भी वही यूज़ करें। मैंने इसे सिंपल माला में डाल दिया है और फिर इस माला को इसके ऊपर चिपका दिया है। मैंने एक एक नहीं चिपका है, ऐसे में चिपकाने में काफ़ी आसानी होती है। इस तरीके से मैंने इसे चिपका दिया है और बाकी मोती हम अलग करके सिंपल इसको अच्छे से हम सेट कर लेंगे पूरा राउंड में। आप भी कोशिश करिएगा कि एकदम राउंड बने। और ये बाकी के जो मोती हैं हम उन्हें एकदम अलग कर देंगे। ये मैंने इसे अलग कर दिया और ऐसे कैंची से काट दिया है। अब इन्हें हम हटा देंगे। अब हम दोबारा एक फेविकॉल की लेयर लगाएंगे इसके ऊपर और उसके ऊपर जो हमने चेन ली थी ना, जो कुंदन वाली चेन थी, हम इसके ऊपर वो अटैच करेंगे। मैं आपको बता दूं वो बीस से पच्चीस रुपये मीटर आ जाती है, किसी भी शॉप पे आसानी से अवेलेबल हो जाती है। तो सिंपल हम ये वाली चेन लेंगे और इसके ऊपर अटैच कर देंगे। मैंने इसमें चाहिए चेन ली, अगर आपके पास नहीं हो तो आप कलर, जैसे मैंने येलो मोती यूज़ किया ना, वैसे ही आप दूसरे कलर के 2-3 मोती लगा के भी ये नेक पीस आराम से बना सकते हैं। इसे बनने में कोई परेशानी नहीं होती। जस्ट सिंपल हम इसे लगा के और इसे काट लेंगे। मैं इसे नील कटर की हेल्प से काट के अलग कर लूँगी। तो ये मैंने काट लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें मोतियों की एक और लेयर लगाएंगे। उससे पहले मैं इसमें फेविकॉल लगा लूँगी। हमें ज़्यादा पतला और ज़्यादा गाढ़ा दोनों फेविकॉल नहीं लगा के चलना है। हमें एक क्वांटिटी यानी एक क्वांटिटी बनानी है कि हमें इतना ही फेविकॉल लगाना है। ये सिंपल हमने तीसरी वाली लेयर लगाएंगे हम इस पर जो मोतियों की है। मैंने इसमें येलो मोती यूज़ किया, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी मोती यूज़ कर सकते हैं। ये हमने इसे अच्छे से सेट कर दिया है। ओके, अब हम क्या करेंगे, ये देखिए ये धागे वगैरह हम सब बाद में काटेंगे। अब ये हमारे कुंदन, इस तरीके के जो कुंदन आते हैं वो अटैच करेंगे। तो इससे पहले हम सारे में फैब्रिक फेविकॉल लगा लेंगे। मैं आपको बता देती हूँ, ये कुंदन का जो पैकेट है मार्केट में आराम से 10 रुपये का मिल जाता है। जो मोती का पैकेट है वो भी उसकी जो एक लच्छी आती है वो 20 रुपये की मिल जाती है। और तो ये बहुत सस्ते में बन के तैयार हो जाता है। हम सिंपल लेंगे और इसमें ये सारे कुंदन एक तरफ से चिपकाना शुरू करेंगे। चिपकाते टाइम आप ये भी ध्यान रखिएगा इन्हें एकदम कोने में सेट करते हुए चलना है। तो जैसे मैंने सेट कर रही हूँ, आप इस सिंपल ऐसे ही सेट करते हुए चलिए तो आपका नेक पीस बन के तैयार हो जाएगा। अगर आपके, जैसे मैंने आपको बताया मैंने ये 2-3 नंबर के कान्हा जी के लिए बनाए। अगर आपके कान्हा जी का साइज़ कुछ और भी बड़ा है या और छोटा है तो सिंपल क्या करना है, आपको एक मोटा वाला धागा लेना है, उससे कान्हा जी के आधे गले का, बिल्कुल गले से चिपका के आधे गले का साइज़ ले लेना है और उस साइज़ को जो मैंने आपको सर्कल बताए थे ना, उस सर्कल में रख के नाप लेना है कि किस सर्कल का आधा आ रहा है सिंपल, और उससे ही आप फिर ऐसा नेक पीस बना पाएंगे किसी भी साइज़ का। ओके, तो आप ये प्रोसेस फॉलो कर लीजिए। और ये काफ़ी सस्ता पड़ता है ये नेक पीस हमें। ये मैंने चिपका दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इन्हें ड्राई होने के लिए कुछ टाइम के लिए छोड़ देंगे। मैं मिलती हूँ उसके बाद। ये देखिए ड्राई हो चुका है। ड्राई होने के बाद देखिए इसका लुक कितना अच्छा है। अब हम क्या करेंगे, जो एक्स्ट्रा में ये लगा हुआ है ना बकरम, हम इसे काट के अलग कर देंगे। मैंने ये बकरम लिया है, आप चाहें तो कोई भी हार्ड पेपर ले सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा वो गोल्डन या सिल्वर कलर का हो तो ही ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि जब हम ये बनाते हैं काटते हैं तो इतने अच्छे से ये हमारी बकरम या जो भी फैब्रिक हो, कागज़ हो, वो नहीं कटता। इसलिए जब गोल्डन कलर होता है ना, थोड़ा बहुत जो एरर होता है वो इसमें छिप जाता है। तो देखिएगा कभी आप ध्यान से, मार्केट के भी ऐसे ही आते हैं। आप सिंपल इसको इस तरीके से लेके पूरा का पूरा ट्रिम कर लीजिए। तो देखिए मैंने इस तरीके से इसको ट्रिम करके तैयार कर लिया है। हम जस्ट क्या करेंगे, ये मोटा वाला धागा लेंगे। अगर आपके पास ये मोटा धागा ना हो तो आप ऊन ले सकते हैं, ऊन भी ना हो तो आप पतले धागे की 2-3 लेयर कर लीजिए, पर ध्यान रखिएगा कि मोटा ही धागा लेना है हमको। इसके 2 पीस कर लेंगे जस्ट सिंपल। अब इसको उल्टा कर देंगे और इसके ऊपर ग्लू लगाएंगे। मैंने ये जो बंद है पीछे के बहुत छोटे छोटे लिए हैं क्योंकि मेरे गोपाल जी का साइज़ बहुत छोटा है। अगर आप चाहें तो आपके गोपाल जी का जो साइज़ है आप उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। ओके, ये इस तरीके से मैंने इसको चिपका दिया है, एक में लगा दिया है। आप ध्यान रखिए ग्लू इनफ क्वांटिटी में लगाइएगा, नहीं तो कुछ दिन यूज़ करने के बाद ये धागे वगैरह आपके निकल जाएंगे, तो ऐसा ना हो उसके लिए सिंपल आप से लगा लीजिए इनको। जस्ट अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर छोटे छोटे बकरम के टुकड़े लगाएंगे। इससे पहले मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ग्लू और लगा देती हूँ। तो मैंने ये ग्लू लगा दिया है, इसके ऊपर ये चिपकाएंगे हम पेपर। जस्ट हम दूसरा वाला भी ले लेंगे बकरम, ये चिपक गया है, दूसरा बकरम भी लेके सिंपल इसके ऊपर रख देंगे और इसको 20 मिनट के लिए ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए ड्राई हो चुका है, पूरी तरीके से बनके तैयार हो चुका है। देखिए बनने के बाद कितना प्रिटी लग रहा है। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching my channel.